So, hello guys, welcome back to the new video session दोस्तों, मैं महावीर सर आपके लिए लेकर आचुका हूँ latest job update जो की निकल कराई है ITBP की तरफ से हैं जी हाँ दोस्तों, ITBP ने सब इंस्पेक्टर की post लिए recruitment का notification जारी कर दिया है इसमें male email दोनु candidate आवेदन कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको details है इसके बारे में information देने बाला हूँ कौन-कौन इसमें apply कर सकता है eligibility criteria क्या रखा गया है किस तरह से आवेदन आपको करना है कब से start होंगे साथ ही कितनी इसमें post रहने वाली है तो चलिए start करते हैं इडियो सेसन सबसे पहले यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते हैं सब इंस्पेक्टर की post रहने वाली है यहाँ पर बताया गया है इंडो टिप्टन बोर्डर पुलीस फोर्स इन्वाइट्स ओनलाइन एप्लिकेशन फ्रॉम इलिजिबल इंडियन सिटिजन्स टू फिल अप वेकेंसी ओप सब इंस्पेक्टर ओवर सीर ग्रुप बी नॉन गेजटेड ओन टेंप्रेरी बेसिस लाइकली टू बी पर्मानेंट इन आईटी पी इस बात का ध्यान रखना है तब तक आप क्या रहते हो टेंप्रेरी रहते हो ठीक है उसके बाद में आप अर्मानेंट होते हो जब आपको अपनी पोस्ट पर जोइनिंग मिल जाती है यहां पर दोस्तों बात करें पे लेवल की तो पे लेवल आपका 6 रहेगा और पे मेट्रिक्स यहां पर 35,400 से लेकर 1,12,400 रुपे रहने वाला है यहां पर ध्यान देने वाली बात यह कि स्टार्टिंग में जोइनिंग होते हैं आपके जो सेलरी है वो 35,400 रहेगी ठीक है इसके बाद में इसमें आपको T.A.D.A., H.R.A., अलांसेज वगएरा भी सारे मिलने वाले हैं तो सेलरी कापी अच्छी समें रहने वाली है यहां पर बताया गया है selected candidates will be liable to serve anywhere in India or abroad आपको कहीं भी joining जो है वो दी जा सकती है, posting आपको कहीं भी दी जा सकती है लेटर स्टेज, आपको सबसे पहले अपनी eligibility condition के बारे में अच्छे से जांस लेना है ताकि आगे चलकर कोई आपको problem ना हो यहां पर बात करें नंबरों vacancy की तो आप यहां पर देख सकते हैं सब inspector की totally आपर 37 post रखी गई है, male candidate की बात करें तो 32 post है और female की आपर 5 post रहने वाली है यहां पर अपनी category के अनुसार भी आप vacancy को चेक कर सकते हैं फिर यहां पर बताए गया, vacancy are tentative and may increase and decrease, जो vacancy है वो आपकी बढ़ाई या घटाई जा सकती है यह department पर निर्भर करता है और फर्दर जो information है वो आपको कहां मिलेगी तो recruitment.itbp.police.nick.in पर आपको सारी information मिल जाएगी इसके बाद में बात करें eligibility condition के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हैं age जो है वो इसकी 22-25 years रखी गई है 25 years इसकी अपर age limit है तो यहां पर जो general category के जो UR category के candidates है उनकी अपर age limit 25 years है उसके बाद में SC, ST, OBC और ex-servicemen को age limit में छूट मिल जाएगी online application form की जो last date है वो 14 अगस्त 2022 रहने वाली है और आपकी जो age की counting है age की जो घंडना है वो आपकी इसी date से होगी 15 अगस्त 1993 से पहले का आपका जनम नहीं होना चाहिए इसके बाद में बात करें educational qualification की तो आपका 10 पास होना जरूरी है साथ में civil engineering का आपके पास में diploma होना जरूरी है तब भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं कब से online application form start होंगे इसको लेकर बात करें तो यहाँ पर हमें बताया गया कि online application form जो वो इसके start होने वाले है 16 जुलाई 2022 को और यह चलने वाले है 14 अगस्त 2022 तक ठीक है तो आपको एक मैने का time दिया जाएगा apply करने के लिए तो 16 जुलाई से आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे और इसके syllabus को लेकर exam pattern को लेकर और selection process को लेकर मैं आपको next वीडियो में detail से जानकारी दूँगा जिसमें मैं आपको complete selection process बताऊंगा साथ में syllabus और exam pattern को लेकर भी ताकि आपको notification मिलते रहे बिना प्रेस के आपको notification नहीं मिलेगी telegram channel का link मैंने आपको description box में दिया वहां से आप join करे ताकि वहां भी आपको अरत्रे की updates मिलते रहे thanks for watching मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में तब तक के लिए सभी को जैहिंद